कितना स्पष्ट होता आगे बढ़ते जाने का मतलब अगर दसों दिशाएं हमारे सामने होती हमारे चारों और नहीं। कितना आसान होता चलते चले जाना यदि केवल हम चलते बाकी सब रुका होता। मैंने अक्सर इस उल जलूल दुनिया को दस सिरों से सोचने और बीस हातों से पाने की कोशिश में अपने लिए बेहत मुश्किल बना लिया है। शुरू शुरू में सब यही चाते हैं कि सब कुछ शुरू से शुरू हो लेकिन अंत तक पहुंचते पहुंचते हिम्मत हार जाते हैं। हमें कोई दिल्चस्पी नहीं रहती कि वह सब कैसे समाप्त होता है जो इतनी धूम धाम से शुरू हुआ था हमारे चाहने पर। दुर्गम वनों और उचे परवतों को जीतते हुए जब तुम अन्तिम उचाई को भी जीत लोगे जब तुम्हें लगेगा कि कोई अंतर नहीं बचा अब तुम में और उन पत्थरों की कठोरता में जिन्हें तुमने जीता है जब तुम अपने मस्तक पर एक बर्फ का पहला तूफान जेलोगे और कापोगे नहीं तब तुम पाओगे कि कोई फर्क नहीं सब कुछ जीत लेने में और अंत तक हिम्मत नहारने में